हेलो दोस्तों, फिर से एक नए और इंफॉर्मेटिव ब्लॉग में आपका स्वागत है। और नमस्कार, सत श्री अकाल। आशा करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और यह वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला क्योंकि फैक्ट्स एंड हिस्टोरिकल प्लेस के बारे में कुछ हम आपको बता
भी कालका मंदिर में दिल्ली के मेट्रो स्टेशन में है और यहाँ से आ, मात्र दो से ढाई किलोमीटर पड़ेगा लोटस टेंपल, जहाँ पर हम लोग कुतुब मीनार घूमने के बाद हम लोग अभी जा रहे हैं लोटस टेंपल देखने के लिए। और यहाँ से दो से ढाई किलोमीटर दूरी है मेट्रो स्टेशन से, तो हम लोग ने ऑटो ले लिए हैं जो 10 से 15 रुपये पर पर्सन पड़ता है, तो आप बार्गेनिंग कर सकते हैं। और यहाँ पर हम लोग लोटस टेंपल पहुँच गए हैं और यहाँ पर लोटस टेंपल के बारे में कुछ मैं हिस्ट्री बताने वाला हूँ कि ये लोटस टेंपल क्यों, कि, किसकी स्थापना है। तो चलिए मैं इसके स्टार्ट करता हूँ। दिल्ली के नेहरू प्लेस में स्थित लोटस टेंपल बहाई धर्म की आस्था से जुड़ा एक पवित्र और धार्मिक स्थल है। ये बहाई धर्म की धर्म से जुड़ा हुआ है, जिसकी स्थापना बहाउल्लाह ने की थी, जबकि कनाडा के रहने वाले मशहूर वास्तुकार फरीवर्ज सहबा ने इसका डिजाइन तैयार किया था। कमल मंदिर में बने इसके भव्य प्रार्थना सभागार में एक बार में ढाई हजार लोग आ सकते हैं। और लोटस टेंपल की प्राण प्रतिष्ठा की गई और इसे दिसंबर 1986 में जनता के लिए खोल दिया गया। यह ईरानी वास्तुकार फरीबोर्ज सहबा द्वारा डिजाइन किया गया था, जिन्होंने मंदिर के पूरा होने से पहले ही परियोजना के लिए प्रशंसा प्राप्त की थी। बाद में इसे कई पुरस्कार मिले। लोटस टेंपल का नाम इसके डिजाइन के कारण पड़ा है। हम लोग काफ़ी पूरे दिन भर से सुबह के 11 बजे से हम लोग निकले हुए हैं और हम लोग काफ़ी हर जगह घूम घूम कर बहुत ही थक गए हैं। और ये हमारा जो आखिरी लोटस टेंपल है, इसके बाद से हम लोग डायरेक्ट घर के लिए जाएंगे। और यहाँ पर लाइन लगाना पड़ रहा है और लोटस टेंपल के अंदर जाने के लिए यहाँ पर सभी को जो जूता मोजा होता है उसको एक थैला मिलता है, थैले में उसको जूता मोजा और जो भी चीज़ें हैं वो वहाँ पर रख दिया जाता है। उनके इस धर्म से जुड़े लोग लगे रहते हैं। और साथ में आपको यहाँ पर कैमरा फ़ोन से टेंपल मंदिर के अंदर आपको फ़ोटो खींचना अलाउ नहीं है, प्रतिबंधित है। और यहाँ पर आपको ये सभागार में जाने के लिए लाइन लगाना पड़ता है। वहाँ पर एक गाइड होगा जो आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करेगा। वहाँ का सभागार के बारे में जो जानकारी है, इससे जुड़े जो भी जानकारी, उनके धर्म से संबंधित जो भी जानकारी है वो पूरा इंग्लिश में वो डिस्क्राइब करेंगे, बताएंगे।
ये हम लोग लोटस टेंपल के अंदर जा रहे हैं।
और कुछ लोग हिंदी में भी बताते हैं। तो इसके बारे में वो जानकारी देंगे।
और ये आप देख सकते हैं लोटस टेंपल के अंदर का व्यू।
जानकारी देने के बाद वो एक एक कर कर सभी को आगे इकट्ठा करते हैं, उसके बाद से जानकारी देते हैं, उसके बाद से वो लाइन लाइन मतलब लाइन से होकर वो सभागार के अंदर अंदर जाने देते हैं। और आप ये देख सकते हैं कि काफ़ी हैवी मोटी आ, आ, मतलब बनी है लोटस टेंपल जो है, बहुत ही बेहतरीन डिजाइन का एक नमूना है। और ये कमल के ऐसा लगता है कि दूर से ये कमल का फूल है उसके लगता है। और अंदर हम लोग आ गए हैं, मोबाइल फ़ोन बिल्कुल अलाउ नहीं है, इसके बावजूद भी हमने मोबाइल को हमने बिल्कुल कैमरा ऑन करके और चुपचाप मतलब इधर उधर हिला रहे थे, तो वो अंदर का हमने एक प्रकार से शूट कर लिया प्रॉपर, मतलब कैमरा ऑन करके मोबाइल इधर उधर घुमा रहे थे जहां से भी उसके अंदर के शूटिंग हो सके, जिससे कि हम आपको अंदर का सीन कैसा है लोटस टेंपल के अंदर वो हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर मोबाइल फ़ोन बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। और यहाँ पर बिल्कुल शांत, आपको शांत बैठना पड़ता है कि जितना देर हो सके आप शांत, बिल्कुल मौन होके यहाँ पर बैठना पड़ता है, कोई हल्ला शोरगुल हल्ला अलाउ बिल्कुल भी नहीं है। और इस धर्म से संबंधित जो भी जानकारी वो इनके जो अनुयायी रहते हैं वो देते हैं। और जब तक ले आपको बैठना है, आपको जब तक अच्छा लगता है वहाँ पर बिल्कुल एकांत होके आपको चुपचाप बैठना होता है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि हम बोर हो रहे हैं तो आप वहाँ से बिल, बिल्कुल हल्ला किए बगैर वहाँ से आप निकल निकल सकते हैं। तो आप यहाँ से बिल्कुल निकल के बाहर और फिर जैसा आप वैसा एंजॉय कर सकते हैं। हम लोग की जिस दिन की थर्ड एसी का कंफर्म टिकट था और हम लोग ट्रैफिक की वजह से हम लोग को उतना आइडिया नहीं था यहाँ के ट्रैफिक के बारे में, तो उसकी वजह से हम लोग के ट्रेन छूट जाती है और हम लोग फिर अगले दिन की कंफर्म टिकट के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं, क्योंकि हम लोग को अगले दिन जाना रहता है वापस जबलपुर, बट कोई उसका चारा नहीं, तो उसके बावजूद भी हमने बहुत ही साम दाम दंड भेद से कंफर्म टिकट थर्ड एसी का तत्काल हमने रिजर्वेशन कराया। तो यहाँ पर लोटस टेंपल में आने के बाद ऐसा लगेगा आपको कि यहाँ से जाने की बिल्कुल भी इच्छा नहीं होगी। और जब हम लोग आ रहे थे तो काफ़ी थकान महसूस हो रही थी, बट यहाँ पर आने के बाद जो दिमाग का जो पॉजिटिविटी होने की वजह से और जो यहाँ पर अद्भुत नज़ारा देखने की वजह से और नए नए चीज़ों को देखने की वजह से हम बिल्कुल थकान बिल्कुल गायब हो गया था। और बेहतरीन यहाँ पर जो आर्किटेक्ट है बहुत ही बेहतरीन नमूना है। और यहाँ पर जो गार्डन है, यहाँ पर साफ़ सफाई है, जहाँ यहाँ पर डिसिप्लिन है, यहाँ पर बहुत ही अमेजिंग है। और यहाँ का जो नेचर देखकर तो बिल्कुल दिल बिल्कुल बिल्कुल हरा भरा हो गया। और मतलब जितना इसके बारे में तारीफ़ की जाए उतना ही कम है। यहाँ कर आप देख रहे होंगे कि लोग काफ़ी भारी मात्रा में लोग यहाँ पर लोग विजिट कर रहे हैं लोटस टेंपल को देखने के लिए, क्योंकि बनाया ही गया है इतना सुंदर।
तो यहाँ पर लोग आ, मतलब बहुत ही भीड़ भाड़ रहता है और शाम के समय पर जैसे जैसे शाम ढलती है वैसे वैसे बहुत ही भीड़ होती चली जाती है। यहाँ पर जो जूता वगैरह यहाँ पर जब जमा हो जाता है वो वापस लौटने के बाद यहाँ पर आपको जूता आ, का थैला जब वापस मिलता है। और ये देखिए थैला यहाँ पर पड़ा है और फिर उसके बाद से आपको यहाँ पर आ, निकाल के और बाकायदा बैठ के आपको जूता मोजा पहनना पड़ता है। ये यहाँ पर स्टाफ है यहाँ के जो जूता मोजा को कलेक्ट करते हैं। और मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में।